Hello friends, welcome to our channel vanyaeducationtutorial. आज हम वैदिक साहित्य की स्टडी करेंगे। इससे पहले मैं इसके दो पार्ट, फर्स्ट लेसन आपका सिंधु घाटी सभ्यता और दूसरा लेसन जो है वो वैदिक काल के बारे में है। उनका बहुत ही अच्छे तरीके से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं उनको उस वीडियो में मैंने बताया है। और आज हम थर्ड लेसन स्टार्ट कर रहे हैं जो है हमारा वैदिक साहित्य। वैदिक साहित्य हमें क्या बताता है आर्यों के बारे में जानकारी का मुख्य स्रोत वो कौन है आपका वैदिक साहित्य। सेकंड वन, इसके दो भाग हैं। दूसरा क्वेश्चन जो आता है कि वैदिक साहित्य जो हमें आर्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करवाता है उसके कितने भाग हैं? तो फ्रेंड्स इसके दो भाग हैं। फर्स्ट वन जो है श्रुति साहित्य और सेकंड वन जो आता है इसका स्मृति साहित्य। तो पहला भाग श्रुति साहित्य। श्रुति साहित्य अगर आप जनरली, आ, इसका ऑब्जर्वेशन करना चाहें, इस वर्ड की श्रुति का मतलब होता है सुनना, वर्बली जो चीज़ें आप सुनते हो। इसमें क्या है, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्य ग्रंथ, उपनिषद आते हैं जो लंबे समय तक मौखिक रूप से चलते रहे। मतलब हमने उनका क्या किया, केवल श्रवण ही किया और उनका संकलन जो है बाद में किया गया और हमारे सामने वो किस रूप में आए, कहीं उपनिषद है, कहीं ब्राह्मण ग्रंथ है, आरण्यक है, क्लियर, और वो हमारे सामने प्रेजेंट हुए। तो इसे क्या कहा जाता है, श्रुति साहित्य। और फ्रेंड्स इसका नेक्स्ट पार्ट जो आता है दैट इज अवर स्मृति साहित्य। तो स्मृति साहित्य ये किसके द्वारा रचित है? स्मृति साहित्य मनुष्य द्वारा रचित है जिसमें वेदांग तथा स्मृति शामिल है। और श्रुति साहित्य जो है वो स्मृति, यहाँ पे स्मृति होना था समृद्धि की जगह, स्मृति साहित्य की तुलना में अधिक पवित्र और श्रेष्ठ माने जाते हैं ना, मौखिक रूप से क्योंकि उन्हें सुना जाता है। और श्रुति साहित्य का वेदों में प्रथम स्थान है। और वेद जो है वो कौन सी धातु से बना है, क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है। वेद शब्द विद धातु से बना है और विद का अर्थ क्या होता है, विद का या ज्ञान या फिर पर्टिकुलर इसका जो आंसर आता है वो है जानना। जानना, विद धातु का मतलब क्या होता है, जानना। क्लियर। अब हम जो हमारे वेद हैं वो कितने वेद आते हैं, तो फ्रेंड्स वेदों के नाम हैं हमारे सामने ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो ऋग्वेद जो आता है ये इसका उपवेद और उनके रचनाकार ये भी एग्जाम में बहुत बार आते हैं। तो ऋग्वेद का उपवेद जो आता है वो आया आपका आयुर्वेद, और इसके ये आपका किससे संबंधित है, चिकित्सा शास्त्र से संबंधित है और धन्वंतरी जो है इसके रचनाकार हैं। तो आपने याद रखना है ऋग्वेद आयु चिकित्सा से रिलेटेड है तो क्या होगा, चिकित्सा क्या क्या होता है, दवाई खाते हैं तो आयु क्या होती है, बढ़ती है, आयु बढ़ेगी तो हम क्या कमाएँगे, धन कमाएँगे। ठीक है, इस तरीके से याद कीजिए। यजुर्वेद, यजुर्वेद को आपने लड़ाइयों से रिलेटेड करना है तो उसमें क्या रिलेट, यजुर्वेद युद्ध कला से रिलेटेड है, है ना, तो युद्ध में किसका यूज होता है, धनुष का यूज होता है। और विश्वामित्र आपने याद रखना है, फर्स्ट वाले में विश्वामित्र और लास्ट वाले में विश्वकर्मा, पहले मित्र उसके बाद कर्म। तो इस तरीके से आपको ये लर्न रह जाएँगे। क्लियर। नेक्स्ट सामवेद, तो गंध, जब म्यूजिक होता है तो उसकी क्या होती है, फ्रेग्रेंस होती है ना अच्छे वाली। तो सामवेद जो है ये कला और संगीत से रिलेटेड है। सामवेद के जो उपवेद आते हैं वो है गंधर्व वेद और इसके जो रचनाकार आते हैं वो आते हैं Bharat Muni. Last but not least Atharvaveda, जिसके उपवेद कौन है? शिल्प शिल्पवेद और भवन निर्माण कला से रिलेटेड है ना शिल्पवेद, आपको ऐसे पता लगता है शिल्पिकार तो भवन निर्माण करते हैं वो है ना, भवन निर्माण कला से रिलेटेड है। और क्या बताया था मैंने, सेकंड वन में क्या आ गया, पहले आया विश्वामित्र और दूसरे में क्या आ गया विश्वकर्मा। तो आपके माइंड में एग्जैक्टली बिल्कुल उसी तरीके से फिट बैठ जाएँगे जिस तरीके से आप लर्न करोगे। क्लियर, होपफुली आपको ये अंडरस्टैंड हो गए। तो नेक्स्ट है ऋग्वेद। तो ऋग्वेद सबसे पहला वेद आता है और विश्व का प्राचीनतम धार्मिक पुस्तक ऋग्वेद ही है। और इसमें कितने मंडल, कितने श्लोक, कितने मंत्र हैं? तो इसमें दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सौ श्लोक तथा दस हज़ार छः सौ मंत्र हैं। गायत्री मंत्र चौथे मंडल में दिया गया है और जो गायत्री मंत्र है इसमें सूर्य की स्तुति का वर्णन किया गया है। नवें मंडल में किसकी चर्चा मिलती है? तो ये सोम की चर्चा मिलती है। दसवें मंडल में प्रसिद्ध पुरुष सूक्त जिसमें आपके ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इन भागों में बांटा गया है। पाठ करने वाले ब्राह्मण को होत्री कहा जाता है। ऋग्वेद के जो यज्ञ श्लोक मंत्र हैं इनकी चर्चा, इनकी जो वर्णन इनका करते हैं उन पंडितों को क्या कहा जाता है? होत्री कहा जाता है। और जो ऋग्वेद है इसमें आर्य और अनार्यों के बीच में ये हुआ था आपका दसराज युद्ध, इसकी चर्चा भी आपको किसमें मिलती है? ऋग्वेद में मिलती है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने सारे ही इसमें इंक्लूड कर दिए। नेक्स्ट वन आता है आपका सेकंड वन, that is Yajurveda. तो फ्रेंड्स यजुर्वेद में जो है अनुष्ठानों तथा कर्मकांडों में प्रयुक्त होने वाले मंत्र और श्लोकों का वर्णन किया गया है। वो किसमें मंत्र और श्लोक किसमें है? यजुर्वेद में है। और यजुर्वेद में जो पुरोहित इनका गायन करते थे उन्हें क्या कहा जाता था फ्रेंड्स? तो उन्हें अधर्व्यु कहलाते थे। और एकमात्र वेद, ये एग्जाम में क्वेश्चन इस तरीके से आता है, एकमात्र वेद जो आपका गद्य और पद्य दोनों में रचित है तो वो कौन सा है? तो आप इजीली बता सकते हो कि कौन सा वेद है, यजुर्वेद। इसे कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद भी कहा जाता है। क्लियर? तो यजुर्वेद के जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें इतने ही इनफ है। नेक्स्ट वन आता है सामवेद। सामवेद का संबंध संगीत से है और इसमें जो ऋचाएं हैं उनका गान करने वाले ब्राह्मण को क्या कहा जाता है? उद्गात्री कहा जाता है। इसे भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। और सबसे पहले सात स्वरों की रचना अगर पूछी जाए तो वो हमें सामवेद से ही मिलती है। तो सबसे पहले वाले जो ऋग्वेद का गायन करते हैं उन्हें होत्री, दूसरे का अधर्व्यु और तीसरे का उद्गात्री।
नेक्स्ट वन आता है हमारे पास अथर्ववेद। तो अथर्ववेद जो है ये तीनों से बिल्कुल अलग है और इसे अंतिम वेद कहा गया है। इसमें जनसाधारण की लोकप्रिय विश्वासों और अंधविश्वासों का वर्णन किया गया है। यानी कि ये जादू टोने जितने भी होते हैं, जादू टोनों या रोग निवारण से संबंधित आता है अथर्ववेद। तो हमने चारों ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद इनके बारे में स्टडी किया। अब हम इसे आगे पढ़ेंगे वेदांग। वेदों का अर्थ समझने व सूक्तियों के सही उच्चारण के लिए वेदांग की रचना की गई। वेदांग कितने हैं? छह प्रकार के हैं। शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष। यहाँ पे मैं ये भी बताती हूँ कि कौन कौन सा किससे रिलेटेड है। तो फर्स्ट वन जो शिक्षा आता है वो शुद्ध उच्चारण से रिलेटेड है। कल्प में यज्ञों का संपादन से संबंधित है। व्याकरण में आपके व्याकरणिक नियम आते हैं। निरुक्त छंदों की उत्पत्ति, सॉरी छंदों, शब्दों की उत्पत्ति का कहना था मैंने। छंद, छंदों का प्रयोग और ज्योतिष जो है ज्योतिष शास्त्र का विकास। तो ये जो शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष है, वेदों के अर्थों को समझने के लिए इन चीज़ों का यूज़ किया जाता है ना। कुछ चीज़ें हमने पढ़ी हैं और माइट भी आप लोगों ने सारी चीज़ें पढ़ी होगी, बट मैंने इसमें से कुछ चीज़ों को ही डीपली स्टडी किया है। ओके फ्रेंड्स, सो नेक्स्ट हमारा आता है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे उपनिषद कितने हैं और उपनिषदों को अन्य भाषा में क्या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, उपनिषद वेदों की दार्शनिक व्याख्या के लिए उपनिषदों की रचना की गई, मतलब इनके दर्शनों को और अधिक से समझने के लिए इनकी रचना की गई। तो फ्रेंड्स, उपनिषद हमारे टोटल जो आते हैं 108 है और अंतिम रचनाओं के कारण, ठीक है, जो ये श्रुति साहित्य थी उनकी अंतिम रचनाएं ये हैं, इनके कारण इन्हें वेदांत भी कहा जाता है, या उपनिषद का अन्य नाम आया तो वेदांत आप लिखोगे। और यम तथा नचिकेता के बीच प्रसिद्ध संवाद की कथा वो कौन से उपनिषद में है? तो फ्रेंड्स वो है आपके कठोपनिषद में। नेक्स्ट वन आता है स्मृति साहित्य। मनुस्मृति सबसे प्राचीन स्मृति ग्रंथ है। इसकी रचना जो है वो कौन सी शताब्दी में हुई थी फ्रेंड्स? तो ये दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व शुंग काल में हुई। नेक्स्ट वन पुराण। तो टोटल पुराण अगर पूछे जाए एग्जाम में तो कितने आते हैं फ्रेंड्स? तो ये आते हैं अठारह। इसमें मत्स्य, वायु, वामन, मार्कंडेय, विष्णु आदि पुराणों का वर्णन किया गया है। और पुराणों के संकलन का श्रेय किसे जाता है? तो ये जाता है महर्षि वेदव्यास जी को। ओके, नेक्स्ट वन सबसे प्राचीन इसमें कौन सा आता है? पुराणों में क्वेश्चन भी बहुत बार आता है कि इनकी संख्या कितनी है, इसके संकलन का श्रेय किसे जाता है। सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? मत्स्य पुराण। क्यों है? क्योंकि इसमें भगवान विष्णु के दस अवतारों की चर्चा मिलती है। Okay, next one is our रामायण। रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ने की थी और रामायण आपको पता है इसमें कितने कांड हैं? सात कांड हैं। बाल, अयोध्या, अरण्य, किष्किंधा, सुंदर, युद्ध और उत्तरकांड नामक भागों में बंटा हुआ है। इसमें चौबीस हज़ार श्लोक हैं और ये संस्कृत में नहीं आ रहा था, इसलिए मुझे इंग्लिश में ही प्रिंट करना पड़ा। चौबीस हज़ार श्लोक होने के कारण इसे चतुर्विंशति सहस्त्र संहिता भी कहा जाता है। चौबीस के लिए चतुर और चतुर्विंशति चौबीस के लिए लगेगा और सहस्त्र संहिता आपका थाउज़ेंड के लिए लगता है। क्लियर फ्रेंड्स? अब हम इसके रामायण के बाद क्या आता है? रामायण के बाद है महाभारत। क्लियर? तो महाभारत जो है इसकी रचना किसके द्वारा की गई? ये महर्षि वेदव्यास के द्वारा की गई थी। इसमें किसका वर्णन दिया गया है? तो कौरव और पांडवों के बीच जो युद्ध है उनका वर्णन किया गया है। और जो हमारा महाभारत है ये कितने पर्वों में विभाजित है? तो ये अठारह पर्वों में विभाजित है। इसके अन्य नाम आते हैं जय संहिता और शत सहस्त्र संहिता। यहाँ पे लिखना भूल गई, शत सहस्त्र संहिता क्यों कहते हैं? सौ हजार श्लोक होने के कारण। नेक्स्ट वन, श्रीमद् भगवद गीता महाभारत के भीष्म पर्व से लिया गया है। Hey friends, so thanks for watching with very patiently and politely. Uh, if you like the video, to like, share and subscribe. Keep supporting. Stay happy, stay blessed. Have a nice time.